तो aggregate formula और sub total formula दोनों formula same category है हम आपके साथ उभी discuss करें मानेजी छोटा सा data है और नीचे मैंने यहाँ पे इसकी total कर दी है हम यहाँ पे total का formula लगाया और यहाँ पे floss sum करके इसको हमने total कर दी है तो यहाँ जो total आ रहा है overall total आ रहा है देव का total नहीं आ रहा है तो देव का total दीखे मदर की filter लगने के बाद जो visual है उसी का total दीखे इसके लिए हम लोग sum काने sub total का formula इस्तमाल करते हैं sub total sub total में हम सिर्फ sum ही नहीं कर सकते हैं हम इसमें average count count a maximum minimum बहुत सारे calculation कर सकते हैं तो मुझे को करना है sum इसमें sum पी जाएंगे और sum पे tap प्रेश करेंगे या फिर मिन्मोली आप 9 लिट सकते हैं उसके बाद आप अपने reference को select करें और enter प्रेश करें आपको यहाँ दिखेगा 28150 अगर मैं इसको filter करता हूँ और filter करने के बाद मैंने आगे मांने जिदेव को again select किया तो यहाँ आपको 250 तो होगा है और आपसे जी कि आप सब पॉर्मूला सिर्फ सम करने के लिए नहीं है यह बहुत साथे calculation करने के लिए है तो कौन सा calculation करना है और एक चोटी सी problem होती है कि हमारे पास कि अगर आपके data में किसी भी तरह का error हुआ तो कोई भी फॉर्मूला आपका error ही return करेगा तो यहीं पर हमारा aggregate formula वर्फ का होता है कोई aggregate formula के अंदर में aggregate formula लगाते हैं सेम सब total की तरह ही चलता है और यहां हमने select कर लिया line और यहां पर हमने ignore कि ignore क्या करना है तो हमें ignore करना hidden value and error और फिर हम उसको select कर लिये और enterprise कर लिये अब यहां पर क्या चलता है सब total के error दे रहा था यहां यह turn कर दिया और subtotal इसी तरह ही यही work करेगा और यहां पर आपको देगा तो यह हमारा value formula है ओके clear है तुदा हो किसमें no sir चलते आगे रखते